Hello all and welcome back again. CSAT की सीरीज़ में कॉम्प्रिहेंशन हम लोग डिस्कस किए हुए थे और कॉम्प्रिहेंशन में एक बार क्विकली अगर देखा जाए क्या आगे के Questions के बारे में भी, तो हम लोगों ने जो डिस्कशन किया था वो 2022 का जो पेपर है उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था question number, question number, question number 14 तक। ओके, तो इसके आगे बढ़ते हैं और कुछ और भी जो Questions हैं उनको भी डिस्कस करते हैं। इनको जब Questions डिस्कस करेंगे और जब आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो फिर आपको कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड जो Questions हैं उसमें दिक्कत नहीं आएगी और आपको एक अच्छा कंफर्ट भी फील होगा। सो फटाफट शुरू करते हैं। अगेन वापस से एक बार अगर आपको क्विकली रिवाइज कराया जाए तो हम लोगों ने डिस्कस किया था पैसेज में। पैसेज सॉल्व करने के बेसिकली तीन स्टेप्स हम लोगों ने बात किए थे। ये पहला स्टेप, जैसे पहले स्टेप में आप क्या करेंगे कि कीवर्ड्स को फाइंड आउट करेंगे आफ्टर रीडिंग द क्वेश्चन, तो आप कीवर्ड को फाइंड आउट करेंगे पहले। फिर इसके बाद से स्टेप नंबर 2 में आप पैसेज को रीड करेंगे और पैसेज को रीड करने के बाद में पैसेज में से जहाँ जहाँ कीवर्ड है उसको आप लोग हाईलाइट कर रहे होंगे। स्टेप नंबर 3 में हम लोगों ने देखा कि फिर उसके बाद से आप Questions को पढ़ेंगे और क्वेश्चन के बाद में फिर पैसेज के जहाँ पर भी कीवर्ड्स हैं उस कीवर्ड को अल्टीमेटली आप रीड करके फिर फाइनली अपने आंसर को निकाल लेंगे। तो ये हम लोगों ने तीन स्टेप देखा था to solve any passage. Now coming to the passage. अब देखिए यहाँ पर जो पैसेज लिखा गया है बहुत बड़ा सा पैसेज है और अगर बड़ा पैसेज है इसका मतलब क्या है, आसान होगा। नाउ अब यहाँ पर सबसे पहले स्टेप पर आते हैं और पहले स्टेप में बोलता है कि आपको क्वेश्चन रीड कर लेना चाहिए और क्वेश्चन के बाद में जो कीवर्ड्स है उसको रीड कर लेना चाहिए। Based on the above passage the following assumption have be made. अब देखिए यहाँ पर अजम्पशन क्या क्या बनाना है उसको लेकर के सवाल बोला जा रहा है। ओके, पहले क्वेश्चन में अजम्पशन के बारे में बोला गया है। दूसरा क्वेश्चन है based on the above passage the following assumptions have been made. यहाँ पर भी कुछ अजम्पशंस के ही बारे में बोला जा रहा है। और तीसरा क्या है, यहाँ पर भी आपको अजम्पशंस के ही बारे में बोला जा रहा है कि क्या-क्या अजम्पशंस यहाँ पर किए जा सकते हैं। आई थिंक यही तीन क्वेश्चन होंगे। ओके, सो ठीक है, अब जरा यहाँ पर आते हैं, एक बार जरा अजम्पशन को भी पढ़ लीजिए कि क्या-क्या बोला जा रहा है कि development of agricultural technology is confined to developed countries. कुछ एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा जा रहा है और ये पूछा जा रहा है कि ये कहाँ पर कन्फाइंड है। Agricultural technology is adopted in developing country. अब ये पहला स्टेटमेंट बोलता है कि केवल और केवल डेवलप्ड कंट्री में ही एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हुआ है, कन्फाइंड वहीं तक है केवल। दूसरे स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि agricultural technology is not adopted in developing country, यानी कि डेवलपिंग कंट्री वालों ने अडॉप्ट नहीं किया है। ये तो अजम्पशन हो गया। 22 नंबर के क्वेश्चन में जो अजम्पशन बोला जा रहा है, poor countries need to bring about change in their existing farming technique. दूसरा स्टेटमेंट है developed countries have better infrastructure and they waste less food. मतलब यहाँ पर कुछ एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस के बारे में बोला जा रहा है। तो कुल मिलाकर के सेकंड नंबर के क्वेश्चन में एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस के बारे में बोला जा रहा है और पहले वाले क्वेश्चन में, पहले वाले क्वेश्चन में बोला जा रहा है एग्रीकल्चरल जो टेक्निक्स हैं, तो एग्रीकल्चरल टेक्निक के बारे में यहाँ पर बोला गया है।
तीसरे क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि growing enough food for future generation will be a challenge and corporate farming is a viable option for food security in poor countries. यानी कि यहाँ पर फ्यूचरिस्टिक कुछ आइडियाज़ के बारे में बात की जा रही है। फ्यूचरिस्टिक आइडिया क्या होंगे उसको लेकर के क्या अजम्पशंस है, ये बात बोली जा रही है। चलिए ये हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम लोग जरा आते हैं और पैसेज को रीड करना शुरू करिए जरा। पैसेज में बोला जा रहा है कि in some place in the world the productivity of staple such as rice and wheat has reached a plateau, मतलब कि सैचुरेट हो गया एक तरीके से कहिए। Neither new strain nor fancy agrochemicals are raising the yield, मतलब कि new strain and nor fancy, uh, agrochemicals का मतलब ये हो गया कि ये जो नई टेक्नोलॉजी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, न्यू स्टेन का मतलब एक तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जो होती हैं, यानी कि टेक्नोलॉजी को अगर हम लोग यूज़ भी कर रहे हैं तो भी यहाँ पर कोई खास चेंज देखने को नहीं मिल रहा है। Nor is there much unfarmed land left that is suitable to be brought under the plough, मतलब कोई यहाँ पर अब ज़मीन भी नहीं बची है जो कि हम खेती में ले आ सकें। If global temperature continues to rise some place will become unsuitable for farming. Climate change को बोला जा रहा है कि आ-, आगे जाकर के क्लाइमेट चेंज के कारण से हो सकता है कि फार्मिंग में कई सारे एरियाज ऐसे होंगे जो अनसूटेबल रह जाएंगे। Application of technology can help. अब देखिए, अब यहाँ पर टेक्नोलॉजी की बात आ गई, ये है agricultural technology. Technology can help overcome these problems. अब यहाँ पर पहला क्वेश्चन का आंसर यहाँ से शुरू होन-, होना शुरू हो जाएगा। Agriculture technology is changing fast, much of this change is brought about by affluent farmer in the West America. यानी कि बहुत सारे चेंजेस जो हैं वो वेस्ट में या कह सकते हैं एक तरीके से डेवलप्ड कंट्री में हुए हैं। Technique developed in the West are being adopted in some places to make tropical crop more productive. जो वेस्ट में यानी डेवलप्ड कंट्री, वेस्ट को डेवलप्ड कंट्री मान-, माना जाता है, जो टेक्निक डेवलप की गई थी वेस्ट में, ये अब कई और जगहों पर अडॉप्ट की जा रही है ट्रॉपिकल क्रॉप मोर प्रोडक्टिव बनाने के लिए। ट्रॉपिकल क्रॉप का मतलब हो गया एक ऐसी कंट्री हो सकता है होगी जो ट्रॉपिकल कंट्री भी होगी, और ट्रॉपिकल कंट्री का मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं कि डेवलपिंग कंट्री, यानी now the developing countries are started adopting the practices which have been developed by the West. Technology is of little use if it is not adopted, सही बात है। इन द डेवलपिंग कंट्री, अब देखिए डेवलपिंग कंट्री के बारे में यहाँ पर बातें होनी शुरू हो गई, ऊपर डेवलप्ड के बारे में था, नीचे डेवलपिंग के बारे में है। Developing world that applies as much to existing farming technique as it does to the latest advances in genetic modification. अब यहाँ पर जो भी developed country that applies as much to the farming existing farming technique as it does to the latest, यानी कि ये दोनों के दोनों चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, मतलब दोनों ही जो फार्मिंग टेक्निक ऑलरेडी डेवलप की जा चुकी है हमारे डेवलप्ड वर्ल्ड के द्वारा उनको भी अडॉप्ट कर रहे हैं, प्लस साथ में कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन का भी काम करना है। तो जेनेटिक मॉडिफिकेशन में भी इन लोगों की कह सकते हैं कि काम किया जा रहा है। आगे बोला जा रहा है कि extending to the small holders and subsistence farmers of Africa, यानी जो छोटे किसान हैं और साथ में जो सबसिस्टेंस बेसिस पर खेती करते हैं अफ्रीका में और साथ में एशिया में। अफ्रीका और एशिया से कहने का मतलब यहाँ पर हो गया कि एक तरीके से डेवलपिंग कंट्री है, ये एक तरीके से डेवलपिंग कंट्री है। The best of today's agricultural practices यहाँ पर एक्सटेंड की जा रही है। In such a simple matter as how much fertilizer to apply and when would lead to a greatly increased availability of food for humanity. So would things like better road storage facility to allow carrier for surplus. मतलब ये जो हमारे पास में रोड और स्टोरेज है, ये आप एक तरीके से समझिए कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के बारे में यहाँ पर बातें की जा रही हैं। कुल मिलाकर के यहाँ पर जो आप लोगों ने पढ़ा उससे हमें दो तीन बातें समझ में आ गई और उस दो तीन बातों को रिटेन करते हुए देखिए एक और हम लोगों ने इंपॉर्टेंट बात बोली थी कि हमेशा रिटेन करके रखना है whatever you have read in the comprehension. तो जो भी आपने पढ़ा उस चीज़ को रीड करके उसको रिटेन करके आपको दिमाग में रखना होगा। अब जरा देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में क्या बोला जा रहा था, अजम्पशंस क्या-क्या आप बना सकते हैं। मतलब अजम्पशन का मतलब before going into the problem और looking into the solution, what measures you have made in your mind, अपने दिमाग में क्या आपने पैरामीटर्स सेट करके रखे हैं, क्या दिमाग में जैसे होता है ना एक pre existing thought, prejudice जो बना करके रखा है, उसी के बारे में यहाँ पर बातें होती हैं। स्टेटमेंट नंबर 1 बोलता है कि development of agricultural technology is confined to developed countries. अब देखिए कायदे से अगर देखा जाए तो जो हमारे डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहीं पर सारी टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हुआ था, डेवलपमेंट वहीं पर हुआ है। अगर हम लोग पढ़ रहे हैं वहाँ से ये पता चल रहा है कि डेवलप्ड कंट्री ही इन सभी चीज़ों को डेवलप की थी और ये डेवलपिंग कंट्री के द्वारा एडॉप्ट की जा रही हैं, ये डेवलपिंग कंट्री के द्वारा अडॉप्ट की जा रही हैं। तो ये पहला स्टेटमेंट तो चलिए ठीक है, आप ये अजम्पशन बना सकते हैं कि चूंकि ये अडॉप्ट किया जा रहा है यानी बनाया किसी और के द्वारा गया होगा, और बनाया जिसके द्वारा गया है वो है वेस्ट कंट्रीज, और वेस्ट का मतलब एक तरीके से जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं। Agricultural technology is not adopted in developing countries. अब देखिए agricultural technology is not adopted in developing country, ऐसा नहीं है, मतलब हम लोग अडॉप्ट तो कर ही रहे हैं, हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये अडॉप्ट नहीं किया गया है। हाँ, अगर यहाँ पर ये क्वेश्चन में बोला जाए कि, अ, agricultural technology is not adopted, okay no this, this should not be correct, ये पहले नहीं किया गया था। ये जो हमारा, अ, कह सकते हैं कि, अ, पहले के टाइम पर अगर बोला जाए कि ये नहीं किया गया था, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप साफ-साफ देखेंगे tropical, uh, technology is little if it is not adopted, ठीक है, in the developing country, in the developing world as applies as much to the existing farming technique as, यहाँ पर देखिए as much to existing farming technique as it does to the latest advances in the genetic modification. तो कहीं ना कहीं ये बात बोली जा रही है कि हमें दोनों ही जगहों पर हम लोगों ने टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट करके रखा हुआ है। तो आंसर होना चाहिए, sorry answer should be A.
आंसर होना चाहिए ए। नाउ दूसरे वाले पार्ट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू बोला जा रहा है कि poor countries need to bring about change in their existing farming technique. ये बात सही भी है कि जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको चेंजेस करने की ज़रूरत भी है, तो यहाँ पर सही बात है क्योंकि ये काफ़ी पिछड़े हुए हैं, they need to adopt the new farming techniques, new farming और you can say agricultural technology. Developed country have better infrastructure and they waste less food. अब देखिए लास्ट वाले पोर्शन में देखिए, so would things like better road and storage facility to allow for the carriage of surplus to market and reduced waste. ये काम किया जा सकता है विद द टेक्नोलॉजी, लेकिन क्या कहीं पर भी ऐसा आपको आंसर में देखने को मिला, इस पैसेज में देखने को मिला कि ये लोग नहीं करते हैं? कहीं पर भी ऐसा लिखा नहीं, हमें यहीं कहीं पर भी ऐसा नहीं पता चल रहा है कि ये लोग वेस्ट के बारे में, ये वेस्ट रिड्यूस कर रहे हैं, ऐसा कहीं पर भी हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ ठीक है, this may not be correct. तो जो यहाँ पर आप बोल सकते हैं वो अगेन ए होगा, this should be the thing. तो ये आपके पास में आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको ध्यान देखिए कुल मिलाकर के यही ध्यान रखना होता है कि आपके पैसेज में लिखा क्या है। तो जो पैसेज में लिखा होगा based on that only you have to draw the answer. आगे बात करते हैं, हमारे पास में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो फ्यूचरिस्टिक व्यू को लेकर के था। तो growing, growing enough food for future generation will be a challenge. आने वाले टाइम में जो फ्यूचर जनरेशन है उसमें हमें जो भी फूड क्रॉप है उसको उगाना चैलेंज होगा। सही बात है, क्योंकि देखिए दो पॉइंट यहाँ पर बोला जा रहा है। एक पॉइंट बोला जा रहा है कि जो ज़मीनें हैं, यहाँ पर देखिए जो हमारे पास में ज़मीनें हैं, unfarmed land left that is suitable to be brought under the plough. अब यहाँ पर बचा ही नहीं है कुछ की नई ज़मीन बची जिस पे हम लोग खेती कर सके, तो हमारे पास एक सैचुरेशन लेवल तो आ ही रही है। दूसरी बात यहाँ पर बोली जा रही है कि corporate farming is a viable option for food security in the poor country. Statement सही हो सकता होगा, हमें नहीं पता, लेकिन इस पैसेज में कहीं पर भी इसकी चर्चा नहीं की जा रही है। तो जब चर्चा नहीं की जा रही है तो आप आंसर में भी नहीं लिखेंगे, तो this would be the main answer. कुल मिलाकर के देखिए इस पूरे के पैर, पूरे पैसेज में क्या कहीं पर भी, क्या कहीं पर भी कॉर्पोरेट के बारे में बात की गई है क्या? नहीं। तो कॉर्पोरेट के बारे में जब बात नहीं की गई है तो हम कैसे उस चीज़ को अज्यूम कर सकते हैं? तो ये हो गया आपका आंसर। तो आई थिंक नाउ, अ, ये आपका क्लियर हो गया होगा। एक बात ध्यान रखिएगा, जो भी अजम्पशन बेस्ड इस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, जहाँ पर भी आपको अजम्पशंस ड्रॉ करने होते हैं, ये थोड़े फिलोसॉफिकल टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, फिलोसॉफिकल टाइप के क्वेश्चन होते हैं। अब देखिए यहाँ पर अटेम्प्ट तो करना चाहिए, ऐसा नहीं है कि अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए, अटेम्प्ट करना चाहिए, बट, uh, रिलेटिवली यहाँ पर थोड़े से गलत होने के चांस रहते हैं, क्योंकि कई बार फिलोसॉफिकली आंसर को ड्रॉ कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो परेशान होने की ऐसा ज़रूरत नहीं है। देखिए कुछ क्वेश्चन तो गलत हो ही जाते हैं और इतना तो खैर एरर लेकर के चला जाता है, लेकिन खैर ये जस्ट आपको आइडिया देने के लिए है कि अगर आप सेफ साइड चलना चाहते हैं तो you can skip these type of question. आप चाहें तो इस तरीके के क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं। अगर स्किप करना हुआ तो, अगर मान लेते हैं आपका टाइम आपको अलाउ नहीं कर रहा है तो आप इस तरीके के क्वेश्चन को स्किप करिए जहां पर भी अजम्पशन बनाने के बारे में बोला जा रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पैसेज की ओर में आते हैं। नेक्स्ट पैसेज में अगेन हमारा तरीका वही होगा। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन है उसको रीड करना है और रीड करने के बाद में आपको वहाँ के कीवर्ड को छांट लेना है। तो जरा छांटना शुरू करते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन बोला जा रहा है according to the passage natural selection can not anticipate. देखिए natural selection can not anticipate future environment on the earth. Natural selection आपका एक तरीके से बोल लीजिए कीवर्ड हो गया। Future environment on the earth ये भी एक तरीके से कीवर्ड हो गया, ठीक है। अब आते हैं नेचुरल सिलेक्शन, पहला ही कीवर्ड यहाँ पर लिखा गया है, can not anticipate future environment on the earth. In fact ये जो पहला स्टेटमेंट, ये पहली लाइन ही जो है, ये जो पूरी की पूरी लाइन है वो यहीं से शुरू ही हो रहा है। Therefore the set of existing organisms can never be fully prepared. अब देखिए नेचुरल सिलेक्शन जो होती है वो फ्यूचर Environment पर हम एंटिसिपेट नहीं कर सकते हैं कि किस तरीके का चेंज हमें फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। Therefore a set of existing organisms can never be fully prepared. पूरी तरीके से हम लोग ये नहीं बता पाएंगे कि हमारा जो ऑर्गेनिज्म है जो अभी एग्जिस्ट कर रहा है वो आगे जा कर के किस तरीके से प्रिपेयर करेगा। मतलब हम उतना मिटिगेशनल मेजर, उतनी ज़्यादा प्रिपेयर्डनेस नहीं रख सकते हैं क्योंकि फ्यूचर के बारे में हमें नहीं जानकारी है। For environmental catastrophe that await life and outcome of this is the extinction of those species. अब सीधी सी बात है, हम तैयारी नहीं कर पाएंगे तो आगे जा करके इन स्पीसीज का एक्सटिंक्शन हो सकता है, विलुप्त हो सकते हैं, which cannot overcome environmental adversity. This failure to survive in modern term can be re can be attributed to the genomes which are able to under, withstand geo, geological, um, vagaries और biological mishaps. अब देखिए अगर मान लेते हैं इस फेलियर टू सर्वाइव, अगर मान लेते हैं हम सर्वाइव नहीं कर पाते हैं तो आज की डेट में हम क्या कर सकते हैं, it can be contributed to the genomes. अब क्या है, उसकी जीन्स रखी जा सकती हैं जिसके बेसिस पर अल्टीमेटली अगर मान लेते हैं फ्यूचर में किसी इन्फेक्शन, किसी डिसीज़ के कारण अगर वो नहीं सर्वाइव कर पाता है तो ठीक है, हम उसको रीजनरेट करना चाहें तो बाद में रीजनरेट कर पाएंगे। In biological evolution on the earth, again biological evolution on the earth, extinction of species has been a major feature. The earth may presently have up to 10 million species. मतलब अभी क्या है, लगभग लगभग 10 मिलियन स्पीसीज होंगे, और जबकि इसमें से yet more than 90% of the species that have ever lived on the earth are now extinct.
90% स्पीसीज जो पहले रहा करते थे वो ख़त्म हो गए हैं। इनफैक्ट हम लोगों ने शायद डिस्कशन भी कर रखा था, हम लोग फिफ्थ मास एक्सटिंक्शन में जी रहे हैं, मास एक्सटिंक्शन में। अब ये देखिए बेसिकली एक जानकारी के तौर पर यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, इस फिफ्थ मास एक्सटिंक्शन का इस पैसेज से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है, ये जस्ट जानकारी के लिए है, ठीक है। तो once again the creationist doctrine fail to satisfactorily address why a divine creator will firstly bother to create millions of the species and then allow them to perish. कहने का मतलब ये है कि अगर मान लेते हैं हम ऊपर वाला है, खुदा है, भगवान है, गॉड है, तो ये बड़ा लॉजिकल सा नहीं लग रहा है, मतलब ये लॉजिकल यहाँ पर कहीं पर भी नहीं है कि इतने सारे स्पीसीज को बनाया और फिर ख़त्म कर दिया, यानी कि एक्सटिंक्ट कर दिया। डार्विन की explanation for extinct life is once again simple, elegant and at once convincing. Organisms go extinct as a function of environmental और biological assault for which their inheritance deems them ill-equipped. Therefore, so-called Darwinian theory of evolution is not a theory at all. Evolution happened, this is a fact. The mechanism of evolution, Darwin proposed natural selection, is implied supported by sufficient data. Indeed, to date, no single geological, botanical, geological, paleontological, genetical or physical evidence has refuted either of the central two main Darwinian ideas. If religion is not taken into consideration, Darwin laws are acceptable just like the just like the laws proposed by Copernicus, Galileo, Newton and Einstein set of natural laws that explain natural phenomena in the universe. मतलब कुल मिलाकर के वही है, एक पॉसिबिलिस्टिक आइडिया और एक डिटर्मिनिस्टिक आइडिया, इन दोनों को आपस में कंपेयर किया जा रहा है। अब जरा देखिएगा यहाँ पर, ये हम लोगों ने पैसेज रीड कर लिया। पैसेज रीड करने के बाद में अब जरा वापस आइए क्वेश्चन पर। लगभग लगभग हम लोगों ने जो कीवर्ड्स है उसको भी आइडेंटिफाई कर ही लिया है कि कौन-कौन से हमारे पास में कीवर्ड्स हैं। नाउ अब जरा यहाँ पर रीड करना शुरू करिए। रीड करने में पहला बोला जा रहा है कि species not fully prepare to face the environmental changes that await them will face extinction. सही बात है, जो लोग भी प्रिपेयर्ड नहीं होंगे वो आगे जाकर के एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, ठीक है। यही बात यहाँ पर बोली भी जा रही है कि जो भी हमारे पास में स्पीसीज प्रिपेयर्ड नहीं हो पाएंगे, they are not, they can never be fully prepared, they will go extinct. और इनफैक्ट ये एक्सटिंक्शन होती भी है। तो पहला स्टेटमेंट तो देखिए आपका करेक्ट स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट में तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। दूसरा देखिए, all the existing species would get extinct as their genome will not withstand biological mishaps. ऐसा तो नहीं है, कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला गया है। यहां पर यह बोला गया है कि दोज स्पीसीज, ऑल नहीं, those species would get extinct, जो लोग भी Environment के साथ में स्ट्रगल नहीं कर पाएँगे। अगर स्ट्रगल मतलब कि इवोल्यूशन जिसकी जिसकी नहीं हो पाएगी, जिसकी जिसकी इवोल्यूशन नहीं हो पाएगी, वहाँ वहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि एक्सटिंक्शन का केस देखने को मिलेगा। तो दूसरा स्टेटमेंट तो वैसे ही रॉन्ग हो गया, और जैसे ही देखिए दूसरा स्टेटमेंट आपने रॉन्ग किया, आंसर आपका निकल करके आ गया, दिस इज द आंसर। ठीक है, एक बार बस ये स्टेटमेंट पढ़ लीजिए क्या है। Inability of the genome to withstand environmental changes would result in extinction. बात सही भी है, अगर मान लेते हैं आप जीनोम इनेबिलिटी, अगर मान लेते हैं Environment चेंज के साथ में ये सर्वाइव नहीं कर पाता है, अगर मान लेते हैं सर्वाइवल की कंडीशन नहीं हो पाती है, तो फिर वो एक्सटिंक्ट हो जाएँगे, बात सही भी है। Extinction of species a common feature, ये भी बात सही है, क्योंकि देखिए 90% of the species have already been extinct, ये ऑलरेडी हो चुके हैं, तो ये बात भी सही स्टेटमेंट हो जाएगा। बात समझ में आई क्या चीज़ है, कर ले आएँगे इस तरीके से। दूसरा स्टेटमेंट पढ़िए क्या बोला जा रहा है कि the passage suggest that Darwinian I theory of evolution is not a theory at all. Darwin की थ्योरी अपने आप में थ्योरी क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, देखिए यहां पर लिखा हुआ था Darwinian theory of evolution is not a theory at all. क्यों? क्योंकि, क्योंकि इवोल्यूशन जो होती है वो होगी, this is a fact. Mechanism of evolution, Darwin proposed natural selection is amply supported by scientific data. खैर इसके ऊपर की जो बातें हैं वो हैं। It does not satisfy the creationist, it does not specify the creationist, uh, doctrine. ऐसा कुछ तो है नहीं है, बल्कि इसी चीज़ को तो क्वेश्चन किया गया था, इसी चीज़ को तो क्वेश्चन किया गया था कि भाई जिसने क्रिएशनिस्ट जो बनाया है वो एक्सटिंक्ट क्यों कर रहा है, लॉजिकल नहीं लग रहा है। दूसरा बोला जा रहा है extinction is a function of environmental and biological assault. बात सही भी है, देखिए यहाँ पर बोला भी गया है कि जो हमारा ऑर्गेनिज्म जो होती है वो एक्सटिंक्ट होती है क्योंकि ये Environmental और बायोलॉजिकल असॉल्ट का एक हमें रिजल्ट देखने को मिल जाता है, और इसी कारण से बोला जाता है कि Darwinian theory is Darwinian theory is not a theory at all. देखिए this is the link here. तो दूसरा स्टेटमेंट तो करेक्ट स्टेटमेंट लग रहा है। तीसरा बोला जा रहा है कि there are no evidence to refute it. अब देखिए ये कुछ भी लिखा गया है, इसका कोई खास मतलब नहीं है। Existence of organism is attributed to the creator, ये साइंटिफिक नहीं है, तो साइंटिफिक वाली चीज़ों को हम लोग लेकर के आएंगे और हमारा आंसर यहाँ पर बी वाला करेक्ट आंसर बना। खैर ये तो एक स्ट्रेट सा आंसर हो गया क्योंकि जस्ट आफ्टर द स्टेटमेंट ये आपका लाइन भी लिखा गया है, तो खैर ये मेरे हिसाब से एक ईजी, ईजी पैसेज में काउंट किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए फिर से पूछा जा रहा है following assumptions have been made. हम लोगों ने अजम्पशन के बारे में बोला कि this is philosophical in nature, ये होता है फिलोसॉफिकल, और जो फिलोसॉफिकल होता है उसमें थोड़ा सा आपको बच करके ध्यान से पढ़ना होता है, और अगर वही है टाइम परमिट नहीं कर रहा है then you can skip these type of questions. गलत होने के असल में संभावना थोड़ी सी ज़्यादा रहती है इस वजह से, लेकिन खैर हम लोग पढ़ते हैं जरा फिर से सुनिएगा। अजम्पशन आपको बताना है कि अजम्पशन क्या-क्या आप यहाँ पर बना सकते हैं, what assumption you can made and it would be valid. Only species that have the ability to overcome environmental catastrophe will survive and perpetuate. अब देखिए, ये पढ़ करके समझ में आ रहा है कि हाँ ठीक है, वो स्पीसीज जो Environment के साथ में कोप अप कर गए होंगे, जो Environment के साथ में जो भी चेंजेस आ रहे हैं उनको अपने आप में एडॉप्ट करते गए होंगे, वो सर्वाइव कर जाएँगे। और बात सही भी है, इसी को तो इनफैक्ट हम लोग इवोल्यूशन भी बोलते हैं। तो हम एक अजम्पशन ये मान सकते हैं कि ठीक है वो सारे स्पीसीज बच जाएँगे, तो ये अपने आप में एक करेक्ट हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि more than 90% of the species on the earth are in the danger of getting extinction due to drastic changes in the environment. अब देखिए, ये कोई अजम्पशन नहीं हुआ यहाँ पर, एक्चुअल में ये मतलब तो इसका ये होना चाहिए था कि 90% ऑफ द स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गए हैं अभी तक, जब से अर्थ बना है तब से अभी तक 90% ऑफ द स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गए हैं। और वो एक्सटिंक्शन इसीलिए हुआ है क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, Environment में चेंजेस आ रहे हैं, तब हो रहा है। लेकिन ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि आने वाले टाइम में और 90% लोग जो है वो एक्सटिंक्ट हो जाएँगे। That is not the case because we can conserve them. In fact the biological species, जो बायोलॉजिकल स्पीसीज हमारे पास हैं भी, वो खुद भी अपने आप में चेंजेस ला करके इवोल्यूशन कर सकते हैं। और इनफैक्ट आज की डेट में देखेंगे तो इवोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रही है। So that will be the case. Darwin theory explain all the natural phenomena. अब देखिए ऑल द नेचुरल फिनोमिना तो गलत हो जाएगा, केवल और केवल कुछ ही इवोल्यूशनरी मेजर को ये बता पा रहे हैं, तो ये भी स्टेटमेंट अपने आप में गलत है। हम ये बोल सकते हैं कि हमारा ये होगा करेक्ट, एक तरीके से कहिए कि केवल और केवल अजम्पशन नंबर 1 ही यहाँ पर वैलिड बन पा रहा है। बात समझ में आई क्या चीज़ है, क्लियर? चलिए अब देखिए नेक्स्ट पैसेज हमारे पास में आता है और आई थिंक नेक्स्ट पैसेज से केवल एक ही क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए वापस से आएँगे, स्टेप नंबर 1 क्या बोलता है? स्टेप नंबर 1 बोलता है कि पहले हम अपने क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो question is which one of the following statement best reflect the crux of the passage. अब देखिए जो क्रक्स वाली बात है वो है कंक्लूजन, आखिर में इसका कंक्लूजन क्या निकल करके आ रहा है, या फिर आप बोल सकते हैं कि इसकी समरी क्या निकल करके आ रही है। अब जरा पढ़िएगा समरी, फिर देखेंगे। समरी ये है, ऑलरेडी ये इतना कम में है कि समरी पता चल जाता है। सुनिएगा, With steady economic growth, higher literacy and increasing skill level, the number of Indian middle class families has gone up exponentially. कहने का मतलब ये है, हम लोग जो स्टीडी इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहे हैं और higher literacy and increasing skill level, number of Indian middle class family जो होती है वो काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ती जा रही है। एक्सपोनेंशियल का मतलब ये होता है इस तरीके का ग्राफ आएगा तो एक्सपोनेंशियली आगे की ओर में बढ़ रही है। कारण क्या है, जो धीरे धीरे जो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है लेकिन ज़्यादा फोकस किया जा रहा है पढ़ाई लिखाई पर और स्किल डेवलपमेंट पर।
Direct result of the effluent have been, direct results of the effluents have been changes in the dietary pattern and energy consumption level. जो हमें इसका तुरंत में इफेक्ट देखने को मिल रहा है वो है अच्छा खाना पीना ये लोग रख रहे हैं, न्यूट्रिशियस फूड उठा रहे हैं, और दूसरा एनर्जी कंजम्पशन, यानी कि इनके घर में हो सकता है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज वगैरह ज़्यादा लग रहे होंगे, इस कारण से इनमें एनर्जी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट बढ़ गई है, या फिर कुछ ऐसा ये मशीन लगा रखे हैं स्किल के कारण से कि वो अब ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं। People have moved a higher protein based diet, यही चीज़ है कि जो डाइटरी पैटर्न है वो अच्छा हो गया, यानी कि वो अब ज़्यादा प्रोटीन बेस्ड डाइट ले रहे हैं, जैसे मिल्क प्रोडक्ट हो गया, फिश हो गया, मीट हो गया, all of which need significantly more water to produce than cereal based diet. अब यहाँ पर देखिए इन सारे फूड में क्या है, पानी की ज़रूरत रिलेटिवली ज़्यादा पड़ रही है, और अगर रिलेटिवली ज़्यादा पड़ रही है तो we can say that water का भी जो कंजम्पशन है, water, the volume of the water का जो कंजम्पशन है वो भी रिलेटिवली ज़्यादा हो जाएगा। Increasing use of electronic and electric machine, gadget and motor vehicle need more and more energy and generation of energy needs water. तो कहीं ना कहीं ये एनर्जी को भी यहाँ पर लिया जा रहा है। अब देखिए कुल मिलाकर के समरी में जो अभी समझ में आया, एक तो ये समझ में आया कि पहली चीज़ कि जो मिडिल क्लास के लोग हैं, मिडिल क्लास के लोग with the, with the literacy and with the skill they can grow. Literacy और स्किल से ये लोग आगे की ओर में आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा समझ में ये आ रहा है कि जैसे जैसे आदमी आगे बढ़ता है, जैसे जैसे आदमी की इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, वैसे वैसे हम ये बोल सकते हैं, वैसे वैसे हम ये बोल सकते हैं कि इनका जो डाइट है वो अच्छा होते जाएगा और साथ में एनर्जी की रिक्वायरमेंट भी अच्छी होती जाएगी। लेकिन इन दोनों का ही एक इल इम्पैक्ट ये देखने को मिलता है कि वाटर की कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, वाटर कंजम्पशन विल इंक्रीज, ये हमें देखने को मिल जाता है। तो ये हमारे पास में दो समरी टाइप की देखने को मिल रही है। अब चलो पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन में क्या दिया गया है और उसी के अकॉर्डिंगली हम लोग अपने आंसर को मार्क कर लेंगे। देखिएगा, people should be persuaded to continue with the mainly Indian traditional cereal based diet. ये क्या है, कुछ भी नहीं है, तो फालतू है, ठीक है। India needs to focus on developing agricultural productivity and capacity for more energy generation in the upcoming year. ये क्या है, ये भी कुछ भी नहीं है, पढ़ने में ही नहीं समझ में आ रहा है क्या है। Modern technological developments result in changes of cultural and social behaviour of the people. जो आज की डेट की जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो लोगों के कल्चर एंड सोशल बिहेवियर को बदल रही है। बोल सकते हैं कि हाँ ठीक है, there is a possibility that this may be correct, हो सकता है। आगे है water management practice in India need to change dramatically in the coming year. बिल्कुल सही बैठ रहा है। देखिए हम लोगों ने इनफैक्ट आगे देखा ही कि जो हमारे पास में समरी निकल करके आ रही है वो यही है कि वाटर कंजम्पशन हमारा जो है वो चेंज होते आ रहा है। वाटर कंजम्पशन के बारे में ये हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हुआ। तो आंसर नंबर सी क्यों नहीं हुआ? आंसर नंबर सी इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ये जो हमारा है वो केवल और केवल मिडिल क्लास के लोग करते हैं।
मिडिल क्लास। देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट में शुरू में ही बोला गया था कि, अ, मिडिल क्लास फैमिलीज मेनली, और जबकि इस स्टेटमेंट में एक जनरल बिहेवियर देखने को मिल रहा है कि modern technological development result in cultural and social behaviour of the people. ये तो हायर क्लास में भी हो सकता है, मिडिल क्लास में भी हो सकता है, लोअर क्लास में भी हो सकता है। और जबकि यहाँ पर हमें वाटर मैनेजमेंट वाला ये भी हमारा एक जनरल स्टेटमेंट ही है, लेकिन ये एक फ्यूचरिस्टिक आइडिया के बेसिस पर बोला जा रहा है कि दिस नीड टू चेंज, क्योंकि कहीं ना कहीं हायर क्लास वाले ऑलरेडी उस वाटर को यूज़ कर रहे होंगे, कंजम्पशन ज़्यादा होगी, मिडिल क्लास वाले भी और ज़्यादा यूज़ करने लग रहे हैं, तो हमें वाटर मैनेजमेंट की फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगी। बात समझ में आ गई क्या चीज़ है? तो ये भी स्टेटमेंट हालांकि जो होता है काफ़ी आसान सा ही था, कोई ख़ास यहाँ पर बड़ा मेजर, अ, मतलब देखने को नहीं मिल रहा है। Now coming to the next part, next question की ओर में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पहले वही फिर से पढ़ लीजिए क्या चीज़ें हैं। क्वेश्चन is passage is based on the idea that. अच्छा, यहाँ पर बोला रहा है पैसेज का आइडिया क्या है। आइडिया का मतलब एक तरीके से बोल दीजिए कि ठीक है, इसका कंटेक्स्ट क्या है ये हमें बताना है। दूसरा है man does not seek self improvement. अब यहाँ पर है मैन जो है वो सेल्फ इंप्रूवमेंट नहीं करना चाहता है, डज नॉट सीक, ये उतना मतलब उसको नहीं चाहता है। तो ये दो हमारे पास में कीवर्ड्स मिल गए, आई थिंक, आ, ठीक है, यही दोनों है। पैसेज को पढ़िए, ठीक है। पहला है आइडिया को लेकर के, कंटेक्स्ट को लेकर के, और दूसरा है कि मैन चेंजेस क्यों नहीं चाहता, why does he do not want change. For two or more generation past ever increasing number of individuals have been living as workers merely. जो इंडिविजुअल हैं वो वर्कर के तौर पर ही केवल और केवल बन करके रह गए हैं, ह्यूमन बीइंग नहीं बन के रह गए हैं। मतलब एक तरीके से वर्कर का कहने का मतलब यहाँ पर हो रहा है इकोनॉमिक मीन्स, ये एक इकोनॉमिक एजेंट बन करके रह गया है। और जबकि ह्यूमन बीइंग का मतलब होता है कि वो सोशल एजेंट भी होना चाहिए, वो पॉलिटिकल एजेंट भी होना चाहिए। तो कई तरीके के यहाँ पर हॉलिस्टिक व्यू को देखा जाता है जब हम ह्यूमन बीइंग बोलते हैं। An excessive amount of labour is rule today in every circle of society. Again देखिए जो लेबर वाली बात है वो Economics, यानी ये बोलना चाह रहा है कि जो Economics है वो प्रिवेल करती है हमारे सोसाइटी में ज़्यादा एज कंपेयर टू सोसाइटी, मतलब कि सोशल जो, अम, बेनिफिट्स हैं या फिर सोशल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। इसका रिजल्ट ये देखने को हमें मिल रहा है कि जो मैन की स्पिरिचुअल एलिमेंट है can not thrive. He finds it difficult to spend his little leisure in serious activities. उसको मन ही नहीं कर रहा है, बढ़िया ही नहीं लग रहा, अच्छा ही नहीं लग रहा है जो सीरियस एक्टिविटीज़ हैं। He does not want to think और he can not even if he wants to. वो चाहता है या नहीं चाहता है लेकिन वो सोच नहीं पा रहा है। He seek not self improvement, मिल गया कीवर्ड, सेल्फ इंप्रूवमेंट नहीं चाहता है, but entertainment which would enable him to be mentally idle and to forget his usual activities. लेकिन इंटरमेंट, इंटरटेनमेंट चाहता है जिससे कि वो मेंटली आइडल बना रहे और उसके जो, अ, एक्टिविटीज़ हैं जो यूजुअली करता है वो भूल जाए। Therefore the so called culture of our age is dependent more on cinema than on theatre.
Cinema more on theatre. Theatre का मतलब जहाँ पर लोग थिएटर करते हैं ना, मतलब आप जाकर नाट नुक्कड़ नाटक जैसे हो गया, वो थिएटर होती है, और सिनेमा मतलब वही जो पर्दे पर देखी जाती है। मोर ऑन न्यूज़पेपर, ठीक है, more on newspaper, magazine and crime stories than serious literature. जो लिटरेचर है उसको ना पढ़ करके अब वो न्यूज़पेपर, मैगजीन और क्राइम स्टोरीज पढ़ रहा है। अब यहाँ पर कंटेक्स्ट क्या निकल करके आ रहा है, कंटेक्स्ट का मतलब क्या है, जो यहाँ पर समझ में आ रहा है कि मैंने एक तरीके से इकोनॉमिक एजेंट बन करके केवल और केवल रह गया और सोशल, सोशल तौर पर वो पीछे होते जा रहा है, ठीक है, ये एक बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट में बोला क्या जा रहा है, यहाँ पर ये बोला जा रहा है, पहला स्टेटमेंट इनफैक्ट आप देखिए, पहला स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि man should not work hard. ये क्या है, तो फालतू चीज़ है, आदमी को तो काम करना ही चाहिए, ऐसा थोड़ी ना है कि चुपचाप बैठा रहेगा और फिर ही पैसा मिलेगा उसे, ये तो गलत स्टेटमेंट हो गया। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर बोला जा रहा है कि the great evil of our age is over strain. बात सही भी है, हम लोग स्ट्रेन बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, ओवर स्ट्रेन हो रखी है, ठीक है, दिस मे बी करेक्ट, ये हो सकता है। मैन कैन नॉट थिंक वेल, अब ऐसा नहीं है, मैन तो सोच सकता है, एक सेकेंड, यस, तो ऐसा नहीं है, मैन तो बल्कि सोच सकता है, man can think well, but ये क्या है, उसको मिल नहीं पा रहा है, सोचने को मौका नहीं मिल पा रहा है। Man can not care for his spiritual welfare, ऐसा नहीं है कर नहीं पा रहा है, can not care, he care but he doesn't get the time, वो Environment नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर जो ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हुआ वो हमारा मिला ये वाला, this one is the most appropriate answer, ठीक है। दूसरा, man does not seek self improvement because he, वो सेल्फ इंप्रूवमेंट नहीं चाहता है। क्यों नहीं चाहता है? He is not intellectually capable, ऐसा तो है नहीं, इंटेलेक्चुअली तो कैपेबल है, तो ये स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो गया। दूसरा, he has no time to do so, हाँ भाई लग रहा है इसके पास समय की थोड़ी कमी तो है। He is distracted by materialism, ये भी सही बात है कि यार उसके मटीरियलिस्टिक नेचर, मतलब कि किसके पास कितना, आ, मतलब, आ, पैसा है, किसके पास कितना ऐशो आराम की चीज़ें हो गई हैं, ये सब मटीरियलिज्म जो होती है उससे वो डिस्ट्रैक्ट हो रहा है और इसी वजह से ये, इसी वजह से ये इकोनॉमिक एक्टिविटी में घुसता चला जा रहा है, इकोनॉमिक एजेंट बनकर रह गया है। Loves amusement and is mentally idle, ये गलत बात है, ये तो बल्कि रिजल्ट देखने को मिल रहा है कि ये हो गया है। अब देखिए सेल्फ इंप्रूवमेंट वो नहीं चाहता है। अब यहाँ पर जरा देखिए, वो self improvement, he doesn't want to think, he doesn't want to think और can not even if he wants to, वो चाहता भी है तो भी नहीं कर पा रहा है।
क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि सोसाइटी में जो स्पिरिचुअल एलिमेंट है उसको तरफ नहीं जा पा रहा है। He spend his little leisure in serious activities, और वो इसीलिए क्योंकि कहीं ना कहीं अब जो जनरेशन्स है वो अब वर्कर केवल बन करके रह गई है, वो एक ह्यूमन बीइंग बन करके नहीं रही है। तो इस कारण से हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर अब ये मटीरियलिज्म की ओर में रिलेटिवली ज़्यादा अट्रैक्ट होते जा रहा है और मटीरियलिज्म की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहा है, इस वजह से उसको टाइम नहीं मिल रहा है, और इस वजह से टाइम नहीं मिल रहा है तो वो सेल्फ इंप्रूवमेंट नहीं कर पा रहा है। तो इन दोनों में बी और सी में मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर बना वो बना हमारा सी नंबर का मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर। और सीधी सी बात है, मोस्ट अप्रोप्रिएट इसी वजह से बन रहा है क्योंकि बी वाला जो ऑप्शन है वो इसी सी से निकल करके आ रहा है। इफ इन केस अगर ये सी वाला ऑप्शन नहीं लिखा होता तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हमारा बी बन जाता। बात समझ में आई क्या चीज़ है, क्लियर हो गया? तो ये हमारे पास में आंसर निकल करके आ रहा है। नाउ बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर में। नेक्स्ट हमारे पास में पैसेज है, पैसेज नंबर टू, फिर से इसको रीड करिए जरा फटाफट क्या बोला जा रहा है। Which of the following would invariably happen in a country when the demographic dividend has begun to operate? अब यहाँ पर डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में कुछ कुछ बातें बोली गई हैं। अगर और यहाँ पर बोला जा रहा है कि what would which would which of the following would invariably happen, यानी कि आगे जा करके मतलब इनवेरिएबल तरीके से क्या हो सकती है। वेरिएबल मतलब एक पैटर्न पर हो, और जब एक पैटर्न पर चीज़ें नहीं होती हो तो उसको हम लोग बोल देते हैं इनवेरिएबली। तो इनवेरिएबली क्या चीज़ हो सकती है? The number of illiterate people will decrease, ratio of very old and very young will decrease for a while and population growth will quickly stabilise. कुछ कुछ होगा। यहाँ से बात समझ में आ रही है कि कुछ डेमोग्राफिक पैरामीटर्स को लेकर के हमें पॉइंट्स उठाना है, डेमोग्राफिक पैरामीटर्स को लेकर के पॉइंट्स उठाना है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट जरा पढ़िए। दूसरा स्टेटमेंट है with reference to the passage which of the following inference can be drawn. अब देखिए यहाँ पर इन्फ्रेंसेस के बारे में है, यानी कि क्या क्या कंक्लूजन हम लोग यहाँ से डिराइव कर सकते हैं। तो कंक्लूजन के बारे में यहाँ पर बातें आ रही हैं, बस यही दो स्टेटमेंट है। चलिए फिर फटाफट जरा पैसेज पढ़ लेते हैं। अब ये पैसेज देखिए, यहाँ पर डेमोग्राफिक डिविडेंड, पहला कीवर्ड तो यहीं पर मिल गया, डेमोग्राफिक डिविडेंड, ठीक है। This is demographic dividend which has begun in India and is expected to last another few decade is a great window of opportunity. मतलब ये बोला रहा है कि डेमोग्राफिक डिविडेंड आगे आने वाले एक साल, मतलब कि आगे जो दस साल है उसको भी जाने वाला है, दस पंद्रह साल जो भी आगे आने वाले कुछ, अ, डिकेड्स में हमें ये देखने को मिल जाएगा। और ये बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है, it is providing great opportunity, ठीक है। हमारा अभी तक कोई मतलब नहीं निकल करके आया क्योंकि क्वेश्चन में इस तरीके की बातें नहीं की गई हैं। हाँ, हम ये बोल सकते हैं कि ये जो ग्रेट विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है ये हमारे लिए एक कंक्लूजन के तौर पर निकल करके आ सकता है। The demographic dividend is basically a swelling in the working age population, which conversely mean that relative ratio of very young and very old will for a while be on the decline. ये तो यहाँ तक बातें बोली जा रही है कि डेफिनेशन क्या है, यानी कि डेमोग्राफिक डिविडेंड की डेफिनेशन क्या है, उसके बारे में हमारी कोई काम का नहीं है। From the experience of Ireland and China, we know that this can be a source of energy and an engine of economic growth. Again, ये इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव के बारे में बताया जा रहा है, हमारे लिए किसी काम का नहीं है। The demographic dividend tends to raise a nation's saving rate since in any nation it is the working age population that is the main saver. यहाँ पर बोला रहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ यहीं से होने वाली है, लेकिन इसका भी हमारे काम का कोई मतलब नहीं है। And since the saving rate is an important driver of the growth, this should help elevate our growth rate. कहीं ना कहीं इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाएगा। However, the benefit of demographic dividend depend on quality of, हाँ अब ये आगे आ सकता है कि यहाँ पर बेनिफिट क्या हमें देखने को मिल रहा है, बेनिफिट ऑफ डेमोग्राफिक डिविडेंड ये हमें देखने को मिल रहा है in terms of quality of working age population, and this implies bring back to the importance of education, acquisition of skill and human capital. तो कहीं ना कहीं हमें डेमोग्राफिक डिविडेंड का बेनिफिट हमें तभी देखने को मिलेगा जब हम एजुकेशन, स्किल और ह्यूमन कैपिटल को महत्व दें, इंपॉर्टेंस दें, और इससे हमारी quality of working age population भी बढ़ती जाएगी। तो अब यहां पर बोला आ रहा है कि what would invariably happen in a country when the demographic dividend has begun to operate. अगर ये डेमोग्राफिक डिविडेंड यहां पर हमारा चलना शुरू हो गया है तो क्या ऐसी चीज होगी जो इनवेरिएबली होना शुरू हो जाएगी? क्या होगा, क्या होगा अगर हम डेमोग्राफिक डिविडेंड को, demographic dividend has begun to operate. पहला बोला जा रहा है यहाँ पर कि जो नंबर ऑफ इलिटरेट पीपल है they will, they will decrease. ऐसा कैसे हो जाएगा? इलिटरेसी का डेमोग्राफिक डिविडेंड से क्या मतलब है? हाँ, इस डेमोग्राफिक डिविडेंड में अगर हम एजुकेशन को इम्प्रो-, मतलब इम्पोर्टेंस दें, हम स्किल को इम्पोर्टेंस दें, हम ह्यूमन कैपिटल को इम्पोर्टेंस दें, तब जा करके होगा। तो ये डिक्रीज वाली आइटम ये गलत हो गई, ये हम नहीं कह सकते हैं। जैसे ही दो आपने कट किया, आंसर निकल करके आ गया ऐसे तो कि यार पहले 43 वाले का, आ, कायदे से सी हो जाना चाहिए। The ratio of very old and very young will decrease for a while. Very old and very young, सुनिएगा, the ratio of very old, मान लेते हैं कि वेरी ओल्ड ये हो गया वेरी ओल्ड और वेरी यंग, जो वेरी यंग लोग हैं इनका जो रेशियो है, ओके फर्स्ट कटा ना, दूसरा क्यों काट दिया मैंने, ये वन काट दिया मैंने, जैसे ही वन काटा मैंने आंसर वैसे तो निकल करके आ गया, लेकिन चलिए पढ़ लेते हैं। जो वेरी ओल्ड और वेरी यंग लोग हैं इनका जो रेशियो है वो गिरेगा। बात समझ में भी आ रही है कि यंग लोगों की पॉपुलेशन लगातार बढ़ते आएगी और ये ओल्ड वाली घट रही है, तो ओवरऑल क्या हो गया, डबल साइडेड घटना शुरू हो गया। तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट और एकदम आंख बंद करके आप इसको मार्क कर सकते हैं।
Population growth will quickly stabilize. देखिए क्विकली कोई चीज़ नहीं होती है हमारे इस पॉपुलेशन पिरामिड में, यह हमेशा एक स्टीडली होगा, धीरे धीरे होगा। तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। खैर वही चीज़ हमारी निकल करके भी आ गई है आंसर, ठीक है। ये स्टेटमेंट तो, ये तो क्वेश्चन काफ़ी आसान था। आगे हमारे पास में है कंक्लूजन को लेकर के। अब देखिए कंक्लूजन क्या-क्या हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। कंक्लूजन यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि demographic dividend is an essential condition for a country to rapidly increase its demographic economic growth rate. सही बात है कि अगर आप डेमो मतलब किसी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ अगर आपको करनी है तो उसके लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड एक इसेंशियल कंडीशन के तौर पर हमें देखने को मिल जाती है। तो ठीक है, बात सही है, निकाल सकते हैं आप। यू कैन से दिस कि this may be the essential condition. Now promotion of higher education is an essential condition. Promotion of higher education is an essential condition for a country for its rapid economic growth. ये भी सही बात है। Higher education, okay, not necessarily higher education, education is important, education is important, ये भी जो होता है essential condition for a country for its rapid economic growth. लेकिन ठीक है, ये भी आप बोल सकते हैं कि दोनों ही यहाँ पर एक तरीके से बोल दीजिए कि करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा। तो यहाँ पर जो आंसर होना चाहिए this should be both one and two correct, दोनों का ही यहाँ पर आंसर करेक्ट होना चाहिए। बात समझ में आई क्या चीज़ है? तो ये हमारे पास में आंसर निकल करके आ जाएगा और इसके बेसिस पर हम लोग बोल सकते हैं कि ये हमारा आंसर हुआ। तो हमारे पैसेज में ये सारे आंसर्स हम लोगों ने डिस्कस किए और ठीक है, यहाँ पर स्टॉप करेंगे और बाकी के जो क्वेश्चंस हैं उनको एक बार आप लोग प्रैक्टिस करिएगा। देखिए हम लोग क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं, डिस्कस करने से आपको एक तरीका पता चलते रहेगा, रीड करना कैसे रीड करना है ये सब चीज़ें आपको पता लगेंगी। लेकिन अल्टीमेटली आपको कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब उसको आप खुद से करना शुरू कर देंगे। तो it is very important for you to attempt the question और खुद से करना शुरू कर, मतलब खुद से करना ज़्यादा ज़रूरी है। एक बार खुद से करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा क्वेश्चंस के साथ में और ब्रेक करना शुरू करिए क्वेश्चन को, तो इससे आपको और बेटर अंडरस्टैंडिंग और एक, एक करेक्ट आंसर भी मिलेगा। फिलहाल यहाँ पर स्टॉप करेंगे, जो डाउट रहेगा पूछ लीजिएगा Telegram चैनल में। मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, thank you so much, bye bye.